अब हमारा टॉपिक है Heat engine. Heat engine एक ऐसा मैकेनिकल सिस्टम है जो हीट एनर्जी को मैकेनिकल वर्क में कन्वर्ट करता है। यानी Heat engine क्या है, एक जो हमारा मैकेनिकल वर्क करने में काम आता है। यानी ज़्यादातर जितनी भी कम फैक्ट्रीज़ हैं या एग्रीकल्चर से रिलेटेड वर्क होते हैं, ज़्यादातर इंजन्स के द्वारा ही किए जाते हैं। तो देख लेते हैं ज़रा इसकी वर्किंग कैसे है और इसमें क्या मेन पार्ट्स हैं। देखो Heat engine के मेनली तीन पार्ट होते हैं इसमें। सबसे पहला पार्ट होता है इसका सोर्स। इसका टेम्परेचर होता है टी वन डिग्री से, बहुत हाई टेम्परेचर रहता है, इसको क्या बोलते हैं हम, सोर्स बोलते हैं, ठीक है। दूसरा इसका मेन पार्ट होता है जिसमें वर्किंग सब्सटेंस, कोई गैस सब्सटेंस हो सकता है, ये है इसका वर्किंग सब्सटेंस, ये सेकंड पार्ट है इसका। इसमें वर्किंग सब्सटेंस क्या है इसका सेकंड पार्ट। और तीसरा इंपॉर्टेंट पार्ट है इसमें सिंक। सिंक एक कोल्ड प्लेस होता है, टेम्परेचर बहुत कम रहता है, टी टू मान लिया मैंने इसका टेम्परेचर, इसको सिंक कहते हैं, ये कोल्ड प्लेस है। अब ये तीनों पार्ट्स काम कैसे करते हैं? <clears throat> Source से वर्किंग सब्सटेंस हीट एब्जॉर्ब करता है, मैंने मान लिया क्यू वन हीट ये एब्जॉर्ब करेगा, तो ये वर्किंग सब्सटेंस इस हीट को एब्जॉर्ब करके एक्सपेंड होते हैं, ठीक है। यानी वर्किंग यानी वर्क फंक्शन में कुछ एनर्जी यूज होती है और कुछ एनर्जी को सिंक अपनी तरफ एब्जॉर्ब करता है। सिंक कोल्ड प्लेस है तो ओवर ये क्लियर है बिल्कुल, ये एनर्जी यहाँ से इसकी तरफ अपने आप थर्मल इक्विलिब्रियम के तहत यहाँ पर ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो क्यू टू मैंने मान लिया हीट यहाँ पर ट्रांसफ़र होगी। ये जो क्यू टू हीट है ये कम रहती है क्यू वन से, ठीक है, क्योंकि क्यू वन हीट तो आई टी वन सोर्स से और कुछ एनर्जी ने वर्क कर लिया यहाँ पर, बची कुछ एनर्जी सिंक ने एब्जॉर्ब कर ली, तो वर्क डन हो गया यहाँ पर। वर्क डन में कितनी एनर्जी यूज हुई, Q one minus Q two, ठीक है। तो जिस समय वर्किंग सब्सटेंस सोर्स से हीट एब्जॉर्ब करता है तो ये एक्सपेंड होते हैं, और जैसे ही सिंक इन यहाँ से वर्किंग इस चैम्बर से हीट को एब्जॉर्ब करता है तो ये फिर कन्वर्ज हो जाते हैं। तो हीट लेने पर एक्सपेंड कन्वर्ज, तो ये पिस्टन को पुश पुल पुश पुल इस कंडीशन में करते हैं, पिस्टन आगे पीछे मूव करता है और हमें एक मोशन मिल जाता है यहाँ से। अब इसकी एफिशिएंसी कैसे फाइंड करेंगे? एफिशिएंसी का सिंपल फार्मूला है कि हमें जितनी हीट मिली है उसके रेस्पेक्ट में हमने कितना काम किया, ठीक है। ये एफिशिएंसी का मेन फंडा होता है, ठीक। टीचर ने कितना पढ़ाया और हमने कितने मार्क्स लाए, ठीक। तो eta is equal to W के प्लेस पे लिख देंगे Q one minus Q two upon Q one या one minus Q two upon Q one.
टेम्परेचर की फॉर्म में लिख सकते हैं हम इसको one minus T two upon T one. ये क्यू क्यू से टी कैसे कर दिया, देखो ये कोरिलेटेड है, टेम्परेचर ज़्यादा है तो समझो हीट ज़्यादा है। और इसको हम प्रूफ कर सकते हैं कि हमने क्यू से टी कैसे लाए, हम इसको प्रूफ करेंगे कार्नोट इंजन में, जो नेक्स्ट वीडियो होगी हमारी, ठीक है, कार्नोट साइकिल जिसमें हम वर्किंग में आएगी। तो देखो टी टू क्या है, सिंक का टेम्परेचर है। अगर ये जीरो हो जाए, यानी सिंक बिल्कुल बर्फ़ के जैसे ठंडी हो जाए, तो फिर ईटा हो जाएगा वन या हंड्रेड परसेंट इसकी एफिशिएंसी हो जाएगी। और अगर टी टू का टेम्परेचर टी वन के बराबर हो जाए, यानी जो सिंक का टेम्परेचर है वो सोर्स के बराबर हो जाए, यानी ये सोर्स है, जितना टेम जितना सोर्स का टेम्परेचर अगर सिंक का भी उतना ही हो जाए, फिर काम ही नहीं करेगी मशीन ज़्यादा, हम कहेंगे इंजन गर्म हो गया। यानी इफ़ टी वन बराबर टी टू तो ईटा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, यानी टी वन से टी कैंसिल हो जाएगा, वन वन में से वन गया जीरो, यानी जीरो परसेंट एफिशिएंसी हो जाएगी यहाँ पर। तो इस तरह से ये heat engine की इंट्रोडक्शन है। इससे जो आगे पढ़ेंगे हम कार्नोट इंजन पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें पढ़ा हमने heat engine, उसके मेन पार्ट और वर्किंग कैसे करता है, इसकी एफिशिएंसी क्या होती है। Thank you.